नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों CTET December एग्जाम 2023 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। CTET December 2023 के ऑनलाइन आवेदन को लेकर दोस्तों एग्जाम डेट, नया सिलेबस पर पैटर्न को लेकर स्टूडेंट दोस्तों हम बात करेंगे। जैसा कि आप सबको पता होगा दोस्तों, सीटेट के जो पेपर है दोस्तों साल में दो बार होते हैं, जुलाई के महीने में और आपका दिसंबर के महीने में। तो दोस्तों इसमें से आपकी जो सीटेट जुलाई का पेपर है वो दोस्तों आपका अगस्त में 20 अगस्त को पेपर का आयोजन हो चुका है। उसमें 29 लाख छात्रों ने फॉर्म भरा था, जिसमें से दोस्तों 23 लाख विद्यार्थियों ने पेपर दिया था दोस्तों, और 25 सितंबर को रिजल्ट आपका जारी हो चुका है। अब दोस्तों इसी सप्ताह में आपके सर्टिफिकेट भी आ जाएंगे, डिजी लॉकर से आप सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाओगे। वहीं दोस्तों बात करें CTET December सेशन के दोस्तों एग्जाम फॉर्म के बारे में, क्योंकि अब दिसंबर सेशन आपका दोस्तों आयोजित करवाया जाएगा, जिसको लेकर तैयारियां हो चुकी हैं। दिसंबर के लास्ट में अपडेट आ रही है दोस्तों कि 20 दिसंबर के बाद ही सी नेक्स्ट सीटेट का आयोजन होगा। इसकी जो प्रक्रिया है वो आपको 15 अक्टूबर के आसपास देखने को मिल जाएगी, जो 15 नवंबर तक चलेगी। अब देखिए सीटेट के जो आवेदन हैं इस बार हर वर्ष दोस्तों सीटेट में कुछ ना कुछ नया बदलाव होता है। जैसा कि इस बार दोस्तों आपका ऑफलाइन पेपर हुआ है, उससे पहले ऑनलाइन होता था। इसके अलावा दोस्तों सीटेट उससे पहले ही आपके सर्टिफिकेट सात साल के लिए वैलिड रहता था, लेकिन पिछली साल लाइफ टाइम के लिए वैलिड कर दिया गया था। तो कुछ ना कुछ बदलाव सीटेट में हर वर्ष आपको देखने को मिलता है सीबीएसई बोर्ड के द्वारा। तो इस वर्ष भी कुछ ना कुछ नया बदलाव रहेगा। अब ये बदलाव क्या रहेगा ये बोर्ड के ऊपर डिपेंड करता हो सकता है नया सिलेबस में आपके कुछ टॉपिक नए जोड़े जाएँ। जैसा कि अपडेट आ रही दोस्तों, कुछ नए टॉपिक आपको सीटेट में इस बार देखने को मिल सकते हैं। हालांकि आप अपने पुराने सिलेबस से भी तैयारी कर सकते हैं। परीक्षा पैटर्न कुछ इस प्रकार से रहता है दोस्तों, डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं, डेढ़ सौ ही अंक का पेपर होता है। दोनों पेपरों में तीस तीस के हिसाब से दोस्तों आपके इसमें pedology, child development, environment status, language, आपकी मैथमेटिक्स एंड साइंस के प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। देखिए पेपर फर्स्ट आपका प्राइमरी स्टेज के लिए होता है, जो कक्षा एक से पाँचवीं तक के लिए। पेपर सेकंड आपका दोस्तों आठ से छः से आठवीं तक के लिए होता है, जो आपकी डीएसएसबी की वैकेंसी आती है केंद्रीय विद्यालयों में और नवोदय विद्यालय की जितनी भी भर्तियाँ होती हैं उसमें सीटेट अनिवार्य रूप से लागू है। इसके अलावा दोस्तों कुछ राज्यों ने भी सीटेट को अनिवार्यता दी है, उसके जो टीचर एग्जाम होते हैं, जैसे कि बिहार में है, अगर प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तीन बड़ी भर्ती आने वाली है, एक तो बिहार शिक्षक भर्ती आने वाली है नई, इसके अलावा दोस्तों डीएसएसबी की वैकेंसी आने वाली है और आपकी नवोदय विद्यालयों में तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती भी आने वाली है। तो काफ़ी बड़ी भर्ती आएंगी। अगर आप इस बार सीटेट पास कर लेते हैं दोस्तों, सीटेट के बाद आपको काफ़ी सारी भर्तियाँ देखने को मिल जाएंगी। लेकिन दोस्तों सीटेट का इस बार पासिंग मार्क अगर आप देखोगे, पेपर सेकंड में मात्र एक लाख छात्र पास हो पाए हैं टोटल ग्यारह लाख में से, ग्यारह लाख छियासठ हज़ार में से, यानी कि दोस्तों एवरेज बहुत ही कम विद्यार्थी पास हुए। इसके अलावा आठ परसेंट विद्यार्थी पास हो पाए हैं, दस परसेंट भी नहीं पास हुए हैं। और वहीं दोस्तों पेपर सेकंड की और पेपर फर्स्ट की बात की जाए तो पेपर फर्स्ट में तीन लाख विद्यार्थी पास हुए हैं बारह लाख में से, बारह लाख चौबीस हज़ार में से दोस्तों।
तो कहीं ना कहीं पेपर फर्स्ट हालांकि सरल ही जाता है पेपर सेकंड की तुलना में, लेकिन फिर भी दोस्तों इस बार काफ़ी कम छात्र एवरेज पास हुए, पच्चीस प्रतिशत छात्र हर वर्ष पास होते हैं। तो इसीलिए आपको सीटेट की अच्छे से तैयारी करनी होगी। जो भी बदलाव होगा सीटेट में उसको लेकर तो मैं आपको अपडेट करूँगा ही। पंद्रह अक्टूबर तक आपको और वेट करना है दोस्तों, उसके बाद फॉर्म है आपके शुरू हो जाएंगे, जो दीपावली से पहले तक फॉर्म भरे जाएंगे। तो यह पूरी जानकारी दोस्तों सीटेट को लेकर दिसंबर के लास्ट में या फिर जनवरी के फर्स्ट वीक तक एग्जाम हो जाएगी, एग्जाम ऑफलाइन ही होगी। तैयारी अपनी करती रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।